हेलो दोस्तों, welcome to YouTube channel BPSC exam. मैं हूं आलोक सिंह। तो देखिए, आज ये वीडियो है प्रैक्टिस सेट वन चालीस एम सी क्यूज़ का। ये किस EXAM का है? तो बिहार अमीन EXAM का मैं प्रैक्टिस सेट आज से शुरू कर रहा हूँ और ये प्रैक्टिस सेट बहुत ही महत्वपूर्ण होगा आपके लिए। ये है चालीस एम सी क्यूज़ का प्रैक्टिस सेट और ये बिहार अमीन EXAM जिसमें अभी बहुत ही बढ़िया इसमें पोस्ट आया हुआ है, सत्रह सौ सड़सठ 1767 पोस्ट आया हुआ है। तो अगर आपने अभी तक फिल नहीं किया है तो इसको ज़रूर फिल कर लो। इसका क्राइटेरिया कुछ है जो मैं आपको दिखा देता हूँ, वो भी इसके अगर आप नहीं जानते हो बिहार अमीन के बारे में, अगर आप इसका EXAM देना चाहते हो तो मैं उसको वो भी दिखा देता हूँ। और अभी भी वक्त है, आप इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हो। देखो तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये मैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका सिलेबस फुल ये चीज़ें कि क्या है इसका क्राइटेरिया। देखिए, ये बिहार बोर्ड अमीन का ऑनलाइन फॉर्म का है 2019 का, ये निकला था कब कब से, तो यहाँ पर डेट आप देख सकते हो, ये 23 दिसंबर 2019 को ये फॉर्म निकला है। और इसका लास्ट डेट जो भरने का है वो भी मैं बता देता हूँ। और देखिए, BCECEB का फुल फॉर्म है Bihar combined entrance competitive examination board, ठीक है। तो इसमें और क्या-क्या नोटिफिकेशन है ये चीज़ मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो, बिहार अमीन का पूरा बढ़िया से आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे है और यहाँ पे इम्पोर्टेंट डेट, तो यहाँ पे मैं लास्ट डेट पेमेंट का दिखा दे रहा हूँ कि फ़ी पेमेंट लास्ट डेट है 22 जनवरी। तो 22 जनवरी 2020 तक आप इस फॉर्म को भर सकते हो, फिल कर सकते हो, ठीक है। और इसका यहाँ पे दिए दिया गया है payment mode, age, age, age limit, ये सब दिया गया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, वैकेंसी देखो, वैकेंसी कितना निकला है इसमें, तो सत्रह सौ सड़सठ वैकेंसी यहाँ पे निकला है इसमें। और मेल का फीमेल का सब कुछ दिया हुआ है, ओबीसी में कितना रिजर्वेशन है क्या है, सब कुछ ही बहुत ही बढ़िया है। और ये उन लोगों के लिए बेहतर है, बहुत ही बढ़िया है जो अभी ट्वेल्थ किए हैं। इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सिर्फ ट्वेल्थ का है, ठीक है। तो आप ग्रेजुएशन नहीं भी हैं तो फिर भी ट्वेल्थ लेवल पे आप इसको दे सकते हैं, और आप ग्रेजुएशन हैं फिर भी आप इस EXAM को दे सकते हैं। तो इसके लिए मैं अभी यहाँ शुरू कर रहा हूँ क्या, तो अमीन का प्रैक्टिस सेट। तो मैंने बिहार अमीन के फॉर्म के बारे में बता दिया। अब देखिए इसके सिलेबस, तो इसका सिलेबस है जनरल अवेयरनेस से पचास सवाल होते हैं और जनरल मैथमेटिक्स से पच्चीस सवाल होते हैं, यानी दो कैटेगरी में इस EXAM को बांटा गया है, पचास और पच्चीस का। पूरा जनरल, जनरल अवेयरनेस में सब कुछ आ जाएगा, साइंस, करेंट, जीके जीएस जितना भी चीज़ है सब जनरल अवेयरनेस में आ जाएगा इस पचास सवाल में, और ये पच्चीस सवाल सिर्फ रहेगा मैथ से। तो ये दो टॉपिक से आने वाला है, ठीक है। तो आज तो मैं सिर्फ जनरल अवेयरनेस का मैंने टॉपिक्स लाया हूँ इस वीडियो में, मैथ्स का भी लाऊंगा आगे चल के, ठीक है। इस बीच में अगर आपको जानना है तो ये चीज़ भी जान लीजिए कि पचहत्तर नंबर का ये होता है सवाल, और लगभग तीन घंटे का होता है, दो घंटा पैंतालीस मिनट का, ठीक है, पौने तीन घंटे का ये एग्ज़ाम होता है। बहुत ही बढ़िया चीज़ है, तो इसको अगर आप भरना चाहें, फिल करना चाहें इस फॉर्म को, तो आप ज़रूर करें, ठीक है। और मैंने तो इसका भी प्रैक्टिस शुरू कर दिया है। तो चलिए फिर आज का ये सेट शुरू करते हैं। तो एमसीक्यू शुरू करने से पहले पहले कुछ एयरपोर्ट्स देख लेते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है। तो बिरसा मुंडा एयरपोर्ट रांची में है, ध्यान रखिएगा। शेख उल आलम अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट जो है वो श्रीनगर में है। सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कहाँ है? अहमदाबाद में। और कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है बेंगलुरु में। और नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है कोलकाता में। तो ये चीज़ें एयरपोर्ट से रिलेटेड चीज़ें हैं, याद रखिएगा। आगे भी हैं एयरपोर्ट से ही कुछ और, तो लास्ट ये भी देख लीजिए एयरपोर्ट्स। वीर विक्रम माणिक्य किशोर एयरपोर्ट कहाँ पे है? अगरतला में। वीर सुरेंद्र साई एयरपोर्ट कहाँ पे है? वाराणसी। चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कहाँ है? लखनऊ में। और इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कहाँ है? नई दिल्ली। राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कहाँ है? भोपाल। तो ये भी याद रखिएगा, ये थोड़ा सा दो हज़ार उन्नीस में न्यूज में था, ठीक है। तो चलिए फिर अब एमसीक्यू लगाते हैं। पाल वंश के संस्थापक कौन थे? तो पाल वंश के संस्थापक हो गए गोपाल, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला है, मिथिला के कर्नाट शासकों की राजधानी कहाँ थी? तो वो थी सिमरावगढ़ में। कहाँ? सिमरावगढ़ में थी मिथिला के कर्नाट शासकों की राजधानी। अगला है, कर्नाट वंश का अंतिम शासक कौन था? तो ये हरि सिंह था, कर्नाट वंश का अंतिम शासक। नेक्स्ट सवाल देखिए, पूर्व मध्यकाल में सोन नदी की घाटी के क्षेत्र में किस जनजातीय राज्य का उत्थान हुआ? तो ये खरवार जनजातीय राज्य का उत्थान हुआ था पूर्व मध्यकाल में सोन नदी घाटी के किनारे, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण सवाल है। अगला जो है, एनी बेसेंट कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। ये तो आपको मालूम होगा कि एनी बेसेंट जो थी वो कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। आपको यहाँ पे बताना है कब और किस सेशन में इन्हें अध्यक्ष बनाया गया था। तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी 1917 के कलकत्ता सेशन में इन्हें इन्हें एनी बेसेंट को इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया था।
अगला जो सवाल है, पृथ्वीराज चौहान एवं मोहम्मद गौरी के बीच प्रथम ट्रैन का युद्ध कब हुआ था? तो यहाँ पर पूछ रहा है, देखिए प्रथम ट्रैन का युद्ध पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में, तो ये हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे, इलेवन नाइन्टी वन ईस्वी में ये हुआ था। और दूसरा तो इस वाले में तो पृथ्वीराज चौहान जीत गए थे, पर एक दूसरा हुआ था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, इसमें मोहम्मद गौरी जीत गया था। ठीक है, तो ये दो ट्रैन युद्ध हुआ था पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगला सवाल है महत्वपूर्ण, वेवेल प्लान कब आया था? तो वेवेल प्लान 1945 ईस्वी में आया था। किस वायसराय के काल में शिक्षा के क्षेत्र में विकास के लिए हंटर कमीशन लाया गया था? तो ये लाया गया था लॉर्ड रिपन के काल में। ठीक है, लॉर्ड रिपन जब वायसराय था उस वक्त ही शिक्षा के क्षेत्र के विकास के लिए एक हंटर कमीशन लाया गया था। दिल्ली सल्तनत के किस प्रसिद्ध लेखक ने लैला मजनू नाम की पुस्तक लिखी थी? तो लैला मजनू लिखने वाले कौन ऐसे कवि थे, कौन ऐसे लेखक थे दिल-, दिल्ली सल्तनत के? वो थे अमीर खुसरो। आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये किसके दरबार में, ये किसके दरबारी कवि थे, किस, अ, दिल्ली सल्तनत राजा के बादशाह के। ठीक है, अगला है किसके काल में निकोलो दी कॉन्टी विजयनगर साम्राज्य में आया था? तो ये देवराय फर्स्ट के काल में निकोलो दी कॉन्टी विजयनगर साम्राज्य में आया था। अगला है किस रक्त समूह को सर्वदाता समूह कहा जाता है? तो सर्वदाता यानी सबको देने वाला, ठीक है, तो ओ, ओ जो होता है सबको दे सकता है। अगला है सर्वग्राही रक्त समूह किस समूह को कहते हैं? तो ये वो, अ, रक्त समूह है, वो ब्लड ग्रुप है जो, जो मतलब सबका ले, से ले सकता है, किसी से भी ये ले सकता है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये है ए बी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला जो है आर एच फैक्टर किससे संबंधित है? तो ये रक्त से है, ब्लड में एक आर एच फैक्टर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्तचाप किस ग्रंथि से निमन-, नियंत्रित होता है? तो रक्तचाप एड्रीनल ग्रंथि से नियंत्रित होता है, ठीक है। अगला है निम्नलिखित में से कौन रक्त को शुद्ध करता है, प्योर करता है? तो ये है किडनी, यानी हिंदी में वृक्क। नेक्स्ट, मूत्र का निर्माण कहाँ होता है? तो इस ऑप्शन से बताना है कि मूत्र का निर्माण कहाँ होता है, तो ये होता है किडनी में। नेक्स्ट, मानव किडनी में बनने वाली पथरी किस यौगिक की होती है? तो मानव किडनी में बनने वाली जो पथरी होती है ना, उस वो कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है, वो एक तरह का कैल्शियम ऑक्सलेट ही होता है। आगे हम बढ़ते हैं तो किसने सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किया था? तो ये थे विलियम हार्वे, जिन्होंने सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण का तंत्र का अध्ययन किया था। अगला सवाल, शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी किसे कहते हैं? तो इसमें देखिए ये लाया जाता है शरीर से हृदय की ओर, शरीर से दिल की ओर, बॉडी से हार्ट की ओर ले जाता है, तो ये सीरा यानी कि वेन्स, ठीक है। पीत बाइल का यानी पीत का जो इंग्लिश होता है बाइल का पीएच मान क्या होता है? तो इसका होता है सात पॉइंट सात। पिट्स इंडिया एक्ट कब आया था? तो पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में आया था। अगला है, किस चार्टर ने ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार पर से एकल वर्चस्व खत्म कर दिया था, यानी मोनोपोली ईस्ट इंडिया कंपनी का खत्म किया था? कौन सा एक्ट था? तो वो था चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह, एटीन थर्टीन। अब यहाँ पे आपको मैच करना है, मिलान करें तो साइमन कमीशन का डेट कौन सा है, कब आया था? तो ये उन्नीस सौ अट्ठाईस, तो ये यहाँ मिला दीजिए। क्रिप्स मिशन, तो क्रिप्स मिशन कब आया था? तो उन्नीस सौ बयालीस में, यहाँ मिला दीजिए। और कैबिनेट मिशन इसका सही है ये उन्नीस सौ छियालीस। और वेवेल प्लान कब आया था? तो ये उन्नीस सौ पैंतालीस, अभी आपने पीछे देखा था। और माउंट माउंट बेटन प्लान कब आया था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस। तो ये सब ये देख लीजिए, इतना ये ध्यान रखिएगा। हमारे संविधान में डीपीएसपी यानी directive principle of state policy किस देश के संविधान से लिया गया है? यानी नीति निर्देशक तत्व जो है वो किस संविधान से लिया गया है, कहाँ के, किस देश के? तो वो है आयरलैंड। आयरलैंड के संविधान से डीपीएसपी लिया गया है हमारे संविधान में। तो आपको मालूम है कि हमारे संविधान का बहुत सारा चीज़ें दूसरे देश के संविधान से लिया गया है, ठीक है। नागरिकता के बारे में हमारे संविधान के किस भाग में मिलता है? तो संविधान के दूसरे भाग है जिसमें सिटीजनशिप यानी नागरिकता के बारे में बताया गया कि नागरिकता कैसे मिलती है, नागरिकता कैसे छीन सकती है और नागरिकता के बारे में कौन कानून बना सकता है, कौन नहीं बना सकता है, ये सब कुछ नागरिकता ये हमारे संविधान के भाग दो में, पार्ट टू में दिया गया है।
अगला है, हमारे संविधान का कौन सा आर्टिकल भारतीयों के साथ विदेशों से आए नागरिकों के लिए भी है? तो ये एक ऐसा आर्टिकल है जो, जो भारत के लिए तो है, भारत के नागरिकों के लिए तो है, लेकिन विदेशों से अगर जो भारत में आ रहा है नागरिक, उन लोगों के लिए भी है। तो ये है आर्टिकल 14, ठीक है, समानता का अधिकार, इक्वल इक्वलिटी। अगला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सद्भावना की बात कौन सा आर्टिकल करता है? तो ये है आर्टिकल इक्यावन। चलिए आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आर्टिकल इक्यावन तो करता है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सद्भावना के बाद, आर्टिकल इक्यावन ए कौन सी क्या बात करता है? आर्टिकल इक्यावन ए आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि ये किस चीज़ की बात करता है। मनी बिल किस आर्टिकल में आता है? तो मनी बिल आर्टिकल 110 में आता है कि मनी बिल को लोकसभा में रखा जाए या फिर राज्यसभा में रखा जाए। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि मनी बिल ऑलवेज पहले राज्यसभा में, सॉरी लोकसभा में लाया जाता है मनी बिल, ठीक है। और इसमें राज्यसभा का कोई अधिकार नहीं होता है, ये आर्टिकल 110 कहता है, ध्यान रखिएगा। अब भारत का चुनाव यानी भारत के संविधान के किस भाग में आता है? भारत का चुनाव यानी इलेक्शन, जो भारत में इलेक्शन है वो इलेक्शन किस भाग में आता है, कहाँ पे दिया गया है? तो ये भाग 15 में आता है, ठीक है। आर्टिकल 324 आप जानते होंगे। उत्तर पूर्वी राज्यों का ट्राइबल क्षेत्रों का प्रशासन व्यवस्था किस अनुसूची के अंतर्गत आता है? तो उत्तर पूर्वी को एक स्पेशल स्टेटस देता है, सिक्स्थ शेड्यूल के अंदर आता है, सिक्स्थ अनुसूची के अंदर आता है ये। इसी के चलते वो अभी जो हो हल्ला सब कुछ चल रहा था सी ए सी ए ए को लेकर, उसमें भी इन चार राज्यों को, उत्तर पूर्वी राज्यों को उसमें स्पेशल स्टेटस दिया गया और वहाँ पे बताया गया कि वहाँ पे सी ए ए लागू नहीं होगा, ठीक है। और एक और चीज़ उत्तर पूर्वी में होता है I P L, inner permit line line है, तो चार राज्यों को I P L भी दिया गया है और चार राज्यों को सिक्स शेड्यूल के अंदर आएगा। तो ये दो स्पेशल स्टेटस के कारण वहाँ पे सी ए ए लागू नहीं होता है, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो ये था हमारा Bihar Amin Exam 2020 का Practice Set-1। जल्दी हम Practice Set-2 भी लेकर आएंगे। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि यहाँ पर बिहार से रिलेटेड हर एग्जाम्स की प्रिपरेशन कराई जाती है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए लेसन के साथ। टिल then, जय हिंद।